नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. Uttarakhand में विधानसभा में भर्ती घोटाले के मामले में विधानसभा सचिवालय अब एक बार फिर से हाई कोर्ट की शरण में जाने की तैयारी कर रहा है। Ritu khanduri bhushan के मुताबिक इस पूरे प्रकरण की विधिक राय ली जा चुकी है। कानूनी राय मिलने के बाद अगले हफ्ते एक बार फिर से विधानसभा सचिवालय नैनीताल हाई कोर्ट की डबल बेंच में अपनी याचिका दाखिल करेगा। विधानसभा में लगभग 250 कर्मचारियों की बर्खास्तगी विधानसभा सचिवालय ने कर दी थी। Ritu khanduri bhushan ने एक कमेटी बनाई थी, जैसा आप सभी लोगों को मालूम है। लेकिन बर्खास्त किए गए कर्मचारी एक एक करके नैनीताल हाईकोर्ट की शरण में गए थे और नैनीताल हाईकोर्ट ने इन कर्मचारियों के पक्ष में फैसला दिया था। कोर्ट ने इन्हें ज्वाइनिंग देने की भी बात कही थी। हालांकि Ritu khanduri bhushan ने स्पष्ट किया है कि किसी भी बर्खास्त किए गए कर्मचारी को ज्वाइनिंग नहीं दी गई है। इस पूरे प्रकरण में सरकार या कह लीजिए विधानसभा सचिवालय ने कानूनी राय ले ली है और अब डबल बेंच में वो याचिका दाखिल करेगी। हाई कोर्ट की सिंगल बेंच ने बर्खास्त किए कर्मचारियों के हक में फैसला दिया था और सरकार या विधानसभा सचिवालय अब उसके खिलाफ डबल बेंच में याचिका दाखिल करने जा रहा है। यानी जो बर्खास्त हुए कर्मचारी थे उनकी समस्याएं हाई कोर्ट ने जो कम करने की कोशिश की थी उसको एक बार फिर से चुनौती दी जा रही है। यानी बर्खास्त हुए कर्मचारियों को ज्वाइनिंग नहीं मिलेगी, फिलहाल ऐसा लगता है। जब नैनीताल हाई कोर्ट ने बर्खास्त किए कर्मचारियों के हक में फैसला दिया था तो राज्य सरकार और विधानसभा सचिवालय दोनों बैकफुट पर आ गए थे और कई तरीके की आलोचनाओं का भी सामना कर रहे थे। सरकार को पहले ही इस पूरे प्रकरण में कैविएट दाखिल कर देनी चाहिए थी, जो कि नहीं किया गया था। लेकिन अब एक बार नींद टूट गई है विधानसभा सचिवालय की और वो डबल बेंच में जा रहा है। अब देखना यह है नैनीताल हाईकोर्ट की डबल बेंच में किस तरीके से अपना पक्ष विधानसभा सचिवालय मजबूती से रखता है और बर्खास्त किए कर्मचारी किस तरीके से अपनी बात रखते हैं। इसके बाद पता चलेगा कोर्ट क्या फैसला देता है। साथियों, अभी के लिए फिलहाल इतना ही। अगली रिपोर्ट में फिर मुलाकात होगी, लेकिन आग्रह जरूर करूंगा रिपोर्ट को लाइक जरूर कीजिए, इस पर अपनी राय जरूर दीजिए, अपने मित्रों तक इस रिपोर्ट को जरूर पहुंचाइए और इस चैनल को आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। नमस्कार।